साथियों नमस्कार। गद्य शिक्षण श्रृंखला में आपका स्वागत है। इस श्रृंखला के अंतर्गत आज हम मशहूर कथाकार प्रेमचंद और उनकी कहानी ईदगाह पर चर्चा करेंगे। प्रेमचंद की यह कहानी ईदगाह NCERT की कक्षा 11 की ऐच्छिक हिंदी की पाठ्यपुस्तक अंतरा भाग एक में संकलित है। कहानी से जुड़े महत्वपूर्ण बिंदुओं पर प्रकाश डालने के लिए विषय विशेषज्ञ के रूप में आज हमारे बीच उपस्थित हैं professor Om Prakash Singh. Professor Om Prakash Singh Jawaharlal Nehru विश्वविद्यालय के भारतीय भाषा केंद्र के अध्यक्ष हैं। भाषा साहित्य शिक्षण में इनकी गहरी रुचि है। यह लेखक और रचनाकार भी हैं। उनसे बातचीत कर रहे हैं डॉक्टर बीरपाल सिंह। डॉक्टर बीरपाल सिंह महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय वर्धा, महाराष्ट्र में हिंदी भाषा साहित्य के अध्येता हैं। भाषा साहित्य शिक्षण में उनकी गहरी रुचि है। आइए देखते हैं उनकी बातचीत।
साथियों, आज हम बात करने जा रहे हैं प्रेमचंद की प्रसिद्ध कहानी ईदगाह पर। इस कहानी के ऊपर हमारे साथ चर्चा के लिए मौजूद हैं प्रोफेसर ओम प्रकाश सिंह। आपका स्टूडियो में स्वागत है। डॉक्टर साहब, बेहतर होगा कि प्रेमचंद की कहानी पर चर्चा करने से पूर्व आप हमारे छात्रों के लिए प्रेमचंद के बारे में कुछ बता दें।
प्रेमचंद हिंदी के बड़े कथाकार हैं। उनका जन्म बनारस के आसपास लमही नाम के एक गांव में 1880 में हुआ था। प्रेमचंद ने बहुत लंबी आयु नहीं पाई थी। वे 1936 तक जिंदा रहे, लेकिन अपने जीवन के इसी कम समय में ही उन्होंने हमें दर्जन भर उपन्यास, लगभग 300 कहानियाँ, उर्दू के अनेक प्रमुख ग्रंथों का अनुवाद और कई पत्र पत्रिकाओं का संपादन किया। निर्मला, रंगभूमि, कर्मभूमि, गबन, गोदान, ये प्रेमचंद के कुछ महत्वपूर्ण उपन्यास हैं। इसी तरह से प्रेमचंद की लगभग 300 कहानियाँ मानसरोवर नाम के संकलन में संकलित हैं। मानसरोवर आठ भाग है। प्रेमचंद एक ऐसे रचनाकार हैं जिन्होंने सामाजिक समस्याओं को अपनी रचना का केंद्र बिंदु बनाया।
कई तरह से मनुष्य के कई भावों को उन्होंने अपनी रचनाओं में दर्शाया। कहीं सामाजिक समस्या है, कहीं राजनीतिक समस्या है, कहीं आर्थिक समस्या है, कहीं जातिवाद की समस्या है, कहीं छुआछूत की समस्या है, कहीं ऊंच नीच की समस्या है। ये तमाम चीज़ें प्रेमचंद की रचनाओं में फैली हुई हैं और इन रचनाओं के माध्यम से प्रेमचंद ने अपने पाठकों को कुछ निश्चित संदेश दिया है। एक चीज़ और हम कहना चाहेंगे कि प्रेमचंद हिंदी के पहले ऐसे कथाकार हैं जिनकी भाषा हिंदी और उर्दू दोनों के नज़दीक है। यह जान करके आप लोगों को खुशी होगी कि प्रेमचंद की कई रचनाएं ऐसी हैं जो पहले उर्दू में लिखी गई, फिर उन्होंने हिंदी में उसका तर्जुमा किया।
जी।
हम तर्जुमा भी नहीं कहेंगे, अनुवाद भी नहीं कहेंगे, अंग्रेजी का एक शब्द है ट्रांसक्रिप्ट, हिंदी में जिसको लिप्यंतरण के नाम से जाना जाता है, कि वह उन्होंने लिप्यंतरण किया,
या कह सकते हैं पुनर्लेखन किया किया किया।
पुनर्लेखन किया। और हाँ,
उर्दू में वो नवाब राय के नाम से लिखा करते थे।
वे वे नवाब राय के नाम से, दरअसल प्रेमचंद का असली नाम धनपत राय था, इसी नाम से वे लिखते थे।
जी।
लेकिन 1907 में उनका पहला कहानी संग्रह सोजे वतन अंग्रेजों ने जब्त कर लिया।
जी।
उसी जब्त करने के कारण उनके एक मित्र जमाना के संपादक मुंशी दयानारायण निगम ने कहा कि अब आप प्रेमचंद के नाम से लिखना शुरू करिए। फिर वे प्रेमचंद के नाम से लिखने लगे।
उनसे जी। कथा सम्राट मुंशी प्रेमचंद के बारे में आपने बहुत खूबसूरती से बताया। डॉक्टर साहब, हम जानना चाहते हैं कि ईदगाह कहानी में प्रेमचंद ने किस वर्ग के बाल मनोविज्ञान को उभारा है?
देखिए, ईदगाह कहानी पर चर्चा करते समय पहली बात जो बहुत ध्यान देने वाली है कि ईदगाह कहानी को कुछ लोग कहते हैं कि यह बालकों की कहानी है,
जी, बाल कहानी है।
बाल कहानी है।
जी।
दरअसल ये कहानी बाल नहीं है, बालकों की कहानी नहीं है।
जी।
इसका एक पात्र हामिद, वह बालक है, लेकिन वह बालक मानवता की एक बड़ी समस्या से टकराता है।
जी। जी।
वह यह देखता है परिवार में अपनी बूढ़ी दादी को, अमीना,
अमीना। जी।
कि उसके पालन पोषण में और घर के रोजमर्रा के कामों में अमीना को कितनी परेशानी हो रही है, और अमीना की परेशानी के के सबब से
जी।
जी।
वह अपना सारा दुख भूल जाता है, सुख भूल जाता है। उसे केवल यह याद रहता है कि दादी की हिफाजत, दादी की सुरक्षा, दादी को उनके कामों में आराम पहुंचाना ये कैसे संभव हो।
जी। जी।
देखिए, एक बच्चे की स्थिति यह होती है कि बच्चा अपने बारे में ही सोचता है, लेकिन यहाँ हामिद अपने बारे में न सोच करके अपनी दादी के बारे में सोचता है।
जी। जी जी।
यह असंगत नहीं है।
यानी गरीबी आदमी को प्रौढ़ बना देती है।
गरीबी आदमी को प्रौढ़ बना देती है। जिस तरह से अभावों में, जिस तरह की मुफलसी में, जिस तरह की गरीबी में वह पल बढ़ रहा है, उस गरीबी में उसके सामने तमाम खेल कूद खिलौने, इन सब का कोई वजूद नहीं रह जाता, कोई अस्तित्व नहीं रह जाता।
बहुत जल्दी। जी। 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 जी।
वह केवल यह जानना चाहता है, यह देखता है, इसके लिए प्रयास करता है कि हम अपने अपने पास पड़ोस के लोगों, अपने बुजुर्गों, इनके जीवन को कैसे सुखी बना दें।
हाँ जी, वो कहता है कि मिठाई में क्या नेमत है, मिठाई के लिए तो किताबों में लाख बुराइयां लिखी हुई हैं। वो बच्चे मेले में जाते हैं तो मिठाई खरीदते हैं, लेकिन वो मना कर देता है मिठाई खाने को।
देखिए, ऐसा है, जब जब मैंने ये कहा कि प्रेमचंद हिंदी के पहले ऐसा कथाकार हैं जो हिंदी उर्दू दोनों भाषाओं में समान गति से लिखते हैं।
जी।
मैं एक चीज और कहना चाहूंगा कि प्रेमचंद पहले ऐसे कथाकार हैं जो हिंदू और मुसलमान दोनों के जीवन को बड़े बखूबी ढंग से उकेरते हैं।
जी। जी।
हामिद और अमीना, इसके माध्यम से प्रेमचंद ने मुस्लिम जीवन का एक जबरदस्त खाका खींचा है।
जी। जी।
किस तरह से, किस उत्साह से, किस जोश खरोश के साथ ईद की तैयारी होती है, बच्चे कैसे मिलजुल करके ईद का मेला देखने जाते हैं,
जी। जी।
उनका खान पान, उनका रहन सहन, उनका भाईचारा, और उस मेले में जहां हामिद के साथी कोई सिपाही खरीदता है, कोई भिश्ती खरीदता है, कोई और खिलौना खरीदता है, वहां हामिद परेशान है कि उसके पास जो थोड़ा सा पैसा है, एक रुपया है शायद,
जी। तीन तीन तीन।
तीन रुपए हैं, कि वह उन तीन रुपयों में कौन सी ऐसी चीज खरीद ले जिस तीन पैसे, जिससे दादी को सुविधा हो।
हाँ हाँ। तीन पैसे। हाँ, तीन पैसे। जी।
और उसे एकाएक ध्यान आता है कि रोटियां बनाते हुए अक्सर दादी का हाथ जल जाता है और वह मोल भाव करके उन तीन पैसों का वह चिमटा खरीद लेता है।
जी। जी। जी।
यह भी बाल मनोविज्ञान है जिसको प्रेमचंद ने बड़े बखूबी पकड़ा है कि किस तरह से बच्चे अपने अपने खिलौने की तारीफ कर रहे हैं।
जी। जी।
भिश्ती है तो वह क्या करेगा, सिपाही है तो वह क्या करेगा।
उसी तरह से हामिद भी अपने चिमटे के लिए तर्क गढ़ लेता है।
जी। डॉक्टर साहब, वो रुस्तम हिंद कहता है चिमटे को,
चिमटे को रुस्तमे हिंद कहता है और ये कहता है कि ये तो एक ऐसा चिमटा है कि इसके माध्यम से जरा सा अगर हम एक चिमटा मार देंगे तो आपका सिपाही लुढ़क जाएगा, आपका भिश्ती अपना चरस वगैरह जो है उसको फेंक करके कहीं और भाग जाएगा।
लुढ़क जाएगा। जी।
मतलब वह कहीं भी उसके मन में इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स, जिसको कि हम कहेंगे कि वह उसके कारण अपने को हीन नहीं समझ रहा है, बल्कि उसके कारण अपने को और मजबूत समझ रहा है और मजबूत दिखाई दे रहा है।
जी। जी जी। ये प्रेमचंद ये संदेश दे रहे हैं आज़ादी के पूर्व गरीब भारत के लिए।
यह संदेश देना चाहते हैं। जी।
डॉक्टर साहब, वो ये भी कहता है, जब दादी उसकी कहती है पाँव में चप्पल भी नहीं है और तीन कोस पैदल कैसे जाओगे, तुम जल्दी आना, क्योंकि और तो वो कहता है कि तुम डरना नहीं अम्मा, हम बिल्कुल ना डरना, मैं आ जाऊंगा समय से।
देखिए, इस कहानी को एक और तरह से देखना चाहिए।
जी।
हामिद को जितनी चिंता दादी की है, अमीना की, उससे अधिक चिंता अमीना को हामिद की है।
जी। जी। हामिद की है, बिल्कुल।
दोनों एक दूसरे का सुख दुख, एक दूसरे के सुख दुख का ख्याल रखते हैं और ये चाहते हैं।
जी।
और और एक चीज देखिएगा कि उनके बीच में एक पीढ़ी का अंतराल है।
जी। जी। जी।
हमारी पुरानी पीढ़ी किस तरह से हमें सुरक्षित करना चाहती है, समाज में यह भी दिखाई देता है कि हमारी नई पीढ़ी किस तरह से पुरानी पीढ़ी की अवहेलना करती है।
जी। जी।
लेकिन आप प्रेमचंद के यहाँ देखेंगे तो यह अवहेलना नहीं है।
जी।
जितनी पुरानी पीढ़ी प्यार कर रही है, उससे ज़्यादा प्यार, उससे ज़्यादा मोहब्बत, उससे ज़्यादा स्नेह और उससे ज़्यादा सुरक्षा देने की भावना नई पीढ़ी में भी है।
जी। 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 जी डॉक्टर साहब, एक साल पहले उसके अब्बा गुजर गए थे हैजे की बीमारी से, और उसके बाद उसकी अम्मी चल बसी। तो वो कहती भी हैं उसकी दादी, उसकी अम्मा जो अमीना है, कि मेरे सिवा और हामिद का कौन है इस संसार में।
कोई नहीं।
तो डॉक्टर साहब, एक इस तरफ ध्यान जिधर आपने खींचा, इससे ये भी पता चलता है कि प्रेमचंद इस कहानी के माध्यम से जो आज का वृद्ध विमर्श है उसकी तरफ भी इशारा कर रहे हैं कि बुजुर्गों की जो देख रेख है, आज ओल्ड होमेज बढ़ रहे हैं और ये बड़ी विकराल समस्या पढ़े लिखे लोगों के साथ में है कि वो अपने वृद्ध बुजुर्ग माँ बाप को अपने कैरियर में व्यवधान समझ रहे हैं और ओल्ड होमेज में रख रहे हैं। लेकिन हामिद तो छोटी छोटी चीज़ के लिए परेशान है और दादी हामिद के लिए परेशान है।
बीरपाल जी, आपने एक बहुत बड़ी बात कह दी।
जी।
बड़ी बात यह है कि हम इस कहानी को बाल मनोविज्ञान की कहानी कहते हैं, लेकिन अगर देखा जाए तो इस कहानी में जितना बाल मनोविज्ञान है उससे कम वृद्ध मनोविज्ञान नहीं है।
जी। जी। जी जी।
और प्रेमचंद
जी।
व्यक्ति की मानसिक अपने या अपने पात्रों की मानसिक स्थिति का चित्रण करने में कुशल थे।
जी
उनके किसी कहानी में देखिए,
जी।
कि जो पात्र आते हैं वे पात्र अपने मनोभावों को किस तरह से व्यक्त करते हैं।
जी।
यह मनोभाव और उसका स्पष्टीकरण हामिद के यहाँ भी है और इन भावों का पूरा स्पष्टीकरण अमीना के यहाँ भी है।
जी जी।
मैंने पहले कहा कि इस चीज को लक्ष्य करना चाहिए, ध्यान देना चाहिए, देखना चाहिए कि अमीना टूट कर हामिद को प्यार करती है, हर तरह से उसकी सुरक्षा चाहती है, हर तरह से उसे बचाए रखना चाहती है, उसका कोई नुकसान न होने पावे, कोई क्षति न होने पावे, कोई शारीरिक चोट न पहुंचने पावे।
जी जी। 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 जी।
वह जितना ख्याल करती है उससे कम हामिद अपने अपनी दादी अमीना का ख्याल नहीं करता है, उससे कम नहीं करता, उससे ज्यादा ही करता है।
जी। यानी यानी अमीना में लगभग बचपन जैसा भाव आ जाता है और हामिद में प्रौढ़ जैसा भाव आ, आ, आ जाता।
बिल्कुल।
डॉक्टर साहब, इससे कहानी पर चर्चा करें तो देखते हैं जब बच्चे शहर जाते हैं, ईदगाह जाते हैं, तो वहाँ जो स्कूल मिलते हैं वो कमेंट जो करते हैं, प्रतिक्रिया व्यक्त करते हैं और आपस में जो प्रश्न करते हैं कि इतने बड़े बड़े बच्चे दाढ़ी मूछ आ गई है, ये क्या पढ़ते होंगे। तो जो हमारी तत्कालीन शिक्षा व्यवस्था थी वो बच्चों के माध्यम से, या जब आ, मेम जो अंग्रेज मेम हैं उनको खेलते हुए जब देखते हैं क्रिकेट के, तो वो कहता है कि मेरी अम्मी या मेरी दादी तो इसको बैट को पकड़ भी नहीं पाएंगी, भले वो दौड़ जाती हों। या जब वो पुलिस को देखता है, कहता है ये पुलिस थाना है, तो आ, कहते हैं कि ये पुलिस वाले जो है चोरी, आप आराम से सोते हैं, चोरी नहीं होती चूँकि ये पुलिस वाले रक्षा करते हैं। तो मोहसिन कहता है कि नहीं, इन्हीं के कारण तो चोरी होती है। एक तरफ कहते हैं कि आप जो है जागते रहो, दूसरी तरफ चोरों को कहते हैं आप चोरी करो। तो ये बाल मनोविज्ञान ना होके प्रौढ़ मनोविज्ञान है, जिसमें मोहसिन कहता है डॉक्टर साहब कि आपको याद होगा वहाँ मोहसिन कहता है कि मेरे मामू पुलिस कांस्टेबल हैं, बीस रुपए महीने पाते हैं और पचास रुपए घर भेजते हैं।
देखिए, प्रेमचंद ने जिस समय ये कहानी लिखी वह एक संक्रमण का दौर दौर था।
जी। जी।
संक्रमण का दौर इस रूप में समझिए कि हम कुछ नई सभ्यताओं से परिचित हो चुके थे और हमारे बालक उनसे परिचित हो रहे थे।
जी। कुछ बीमारियां भी नहीं, जैसे भ्रष्टाचार, आज़ादी के पहले।
हाँ, तो उसमें एक तरफ अंग्रेज,
जी।
दूसरी तरफ हिंदुओं के साथ साथ भारतवर्ष में मुस्लिम आबादी,
जी।
तीसरी तरफ अफसरों की स्थिति चौथी तरफ जो चीज़ें हमें सुरक्षा मुहैया कराने के लिए या जो चीज़ें, जो तंत्र हमारी सुविधा के लिए तैयार किया गया था, उस तंत्र में भी भ्रष्टाचार का फैलना।
फैलना।
तो एक तरफ तो प्रेमचंद अंग्रेजी समाज की समीक्षा करते हुए इस कहानी में दिखाई देंगे,
आज़ादी के पहले की स्थिति, पहले की स्थिति।
आज़ादी से पहले की। दूसरी तरफ प्रेमचंद यह दिखाना चाहते हैं कि हमारी जो मुश्तरका संस्कृति है, जो मिली-जुली संस्कृति है, इस संस्कृति में तीज त्योहार, मेले ठेले इस तरह से घुले मिले हैं कि हम उनको हिंदू मुसलमान में नहीं बांट सकते।
जी, संस्कृति है। जी। जी। नहीं बांट सकते।
जिस तरह से एक हिंदू को दशहरे या दीपावली कब आएगी इसका इंतजार उसे लंबे समय पहले से रहता है, उसी तरह से हामिद को भी लंबे समय से यह इंतजार है कि ईद कब आएगी।
जी। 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 एक साल का त्योहार है,
यह साल एक साल का त्यौहार है और साल का एक त्यौहार है जिसमें बच्चे कुछ खाने पीने, खुशियां मनाने, एक दूसरे से गले मिलने, या यह एक ऐसा त्यौहार है जिसमें कि गरीब परिवार के लोग कपड़े बनवाते हैं, नए कपड़े बनते हैं, तो कर्ज लेकर के भी किसी भी तरह से उस त्यौहार को उनको हर्षोल्लास के साथ मनाना है।
एक त्योहार है। जी। जी। कपड़े बनवाते हैं। जी, कर्ज लेके भी, जी जी। हम्म हम्म।
हामिद इन तमाम चीज़ों को आप देखेंगे कि जो और लोग कर रहे हैं या जिस रूप में त्यौहार मना रहे हैं, उस रूप में वह त्यौहार न मना करके अपनी स्थिति को बड़ी प्रौढ़ता के साथ वह देखता है और बड़ी प्रौढ़ता के साथ देख करके वह तमाम चीज़ों से समझौता करते हुए तरजीह अपनी दादी को देता है।
जी। देखता है, दादी को देखता है,
यह एक मानवता का संदेश है जिसको प्रेमचंद, या ऐसा मानवीय मूल्य है जिसको प्रेमचंद स्थापित करना चाहते थे।
मानवीय स्वभाव। जी।
वहां न हिंदू की बात है, न मुसलमान की बात है, न बाल मनोविज्ञान की बात है, न अंग्रेज की बात है।
मुसलमान की बात है, बात है।
यह जरूर है कि हिंदू समाज, मुस्लिम समाज और अंग्रेज समाज, अंग्रेज समाज की बड़ी थोड़ी सी झटकी झलकी, मुस्लिम समाज की भरपूर झलकी, और उसी के बरक्स हिंदू समाज पर कहीं कहीं टिप्पणी करना, यह टिप्पणी करते हुए प्रेमचंद ईदगाह कहानी के माध्यम से हमारे सामने तीनों भारतीय संस्कृतियों जो भारत में आ गई थी, भारतीय नहीं थी, हम कहें तो हिंदू और मुसलमान इस तरह से आपस में मिक्सअप हो गए थे, इस तरह से मिल गए थे कि उनकी एक मुश्तरका, एक मिली जुली संस्कृति विकसित हो चुकी थी।
जी। टिप्पणी करना। जी। जी जी। संस्कृति थी।
लेकिन अंग्रेज मेम मेमे और अंग्रेज साहब बहादुर अभी भी हिंदुस्तान के लिए एक ऐसा विषय बने हुए थे, अबूझ पहेली बने हुए थे, जिनको लोग पहचान नहीं पाते थे, समझ नहीं पाते थे, और न समझ पाने का कारण उनका रहन सहन, खान पान, पोशाक।
जी। जी। अबूझ पहेली।
एक ऐसा पहरावा या कुछ ऐसे खेल खेलना जो भारतीयों के लिए नितांत परिचित थे।
अपरिचित थे।
स्कर्ट को देखना, लंबी ऊंचे कपड़ों को देखना, ये सब, या मेमो का दौड़ दौड़ करके खेलते रहना, ये एक प्रेमचंद के लिए जितना आश्चर्यजनक था उससे ज्यादा आश्चर्यजनक हामिद के लिए था।
जी। हामिद के और एक डॉक्टर साहब व्यंग भी वो करते हैं, एक उपहास भी करते हैं।
हामिद व्यंग है, व्यंग है जी।
जब वो कहते हैं कि दादी इनसे ज़्यादा दौड़ जाएगी लेकिन वो बैट नहीं पकड़ पाएगी।
हाँ। हाँ।
तो डॉक्टर साहब इसके कहने का मतलब कि अभी तक इस कहानी को, ईदगाह कहानी को जो आलोचक हैं, साहित्यकार हैं या जो पाठक हैं, वो सिर्फ बाल मनोविज्ञान की दृष्टि से देखते रहे। आपका मानना है कि ना सिर्फ इसमें बाल मनोविज्ञान है बल्कि इसमें अंग्रेजी सभ्यता के ऊपर कटाक्ष है और हमारी जो संवेदनाएं हैं, प्रौढ़ संवेदना, एक बुजुर्ग के लिए एक वृद्ध विमर्श की भी जो है इसमें चिंता है, और एक दादी के लिए जो उनकी बुजुर्ग हैं उसकी रखवाली नई पीढ़ी, नए बच्चे कैसे करें उसकी तरफ है। और भारत की मिली-जुली संस्कृति, उनके त्यौहार हैं, उनके उत्सव हैं, उनकी भाषा है, उनकी संवेदना है, उसकी तरफ भी यह कहानी इशारा करती है।
जी। जी सर।
सिर्फ बाल मनोविज्ञान नहीं है, सिर्फ उसमें पात्र हामिद वो बालक है, आपका ये कहना है।
नहीं, नहीं, बाल बालक बालक। हाँ, एक एक चीज एक चीज और मैं इसमें जोड़ना चाहूंगा
जी जी जी।
कि हिंदी कथा साहित्य के विकास क्रम में प्रेमचंद एक मील के पत्थर हैं।
जी। जी।
और अगर कहानी, उपन्यास या किसी कथा में मनोविज्ञान नहीं होगा तो कथा बन ही नहीं सकती।
ठीक बात।
अपने चरित्र के मन को समझना
जी।
यह लेखक के लिए सबसे जरूरी होता है।
जी जी।
तो प्रेमचंद के चरित्र बुजुर्ग भी हैं, बच्चे भी हैं, नौजवान भी हैं, अधेड़ भी हैं, दुहाजू भी है, विधवा स्त्रियां भी हैं, हिंदू है, मुसलमान है।
जी। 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 जी।
तो प्रेमचंद इन सबके मनोविज्ञान को समझ रहे थे और इन सबके मनोविज्ञान को समझते हुए अपनी कथा को उन्होंने विस्तार दिया है।
जी। वाह।
प्रेमचंद के बाद किसी चरित्र के मुकम्मल स्वभाव को समझना थोड़ा मुश्किल हो गया और आप इसके बाद देखेंगे कि मनोवैज्ञानिक उपन्यासों की एक धारा चल गई है।
जी। धारा चल गई।
प्रेमचंद के यहाँ इस तरह से अलग से कोई मनोवैज्ञानिक कहानी नहीं है, लेकिन प्रेमचंद अपने पात्रों के मनोविज्ञान को बखूबी समझते थे और पूरी समझदारी के साथ उन्होंने प्रस्तुत किया है।
थे। बहुत खूब डॉक्टर साहब, वो कहते भी हैं कि उन्हें क्या पता कि चौधरी अगर आंखें फेर लें तो ये सारी की सारी ईद मुहर्रम में तब्दील हो जाएगी।
मुहर्रम हो जाएगी, जी।
यानी कैसे उस समय का जो समाज था, जो गरीबी थी, जो संघर्ष था जन सामान्य में, उसके भी अप्रतिम चितेरे थे प्रेमचंद। डॉक्टर साहब, आपने बहुत खूबसूरती से प्रेमचंद की कहानी ईदगाह पर बातचीत रखी। हम आपका बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं।
अरे धन्यवाद, नमस्कार।
नमस्कार।
साथियों, अभी आपने मशहूर कथाकार प्रेमचंद और उनकी कहानी ईदगाह पर यह चर्चा देखी और सुनी। इस चर्चा के उपरांत आप लोगों के मन में बहुत सारे प्रश्न और जिज्ञासाएं रही होंगी जिनका समाधान स्वतः हो गया होगा। फिर भी आप लोगों के मन में कोई प्रश्न, कोई जिज्ञासा हो तो आप अपने साथी मित्रों से चर्चा करें, अपने गुरुजनों से बातचीत करें। साथियों, अब हमारा कार्यक्रम यहीं संपन्न होता है। अगले कार्यक्रम में हम किसी अन्य लेखक और उनकी रचना के साथ फिर प्रस्तुत होंगे। तब तक के लिए हमें आज्ञा दीजिए। नमस्कार।